आज हम बनाते हैं बेसन की सब्जी, जिसके लिए दो कटोरी बेसन लेंगे, उसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और अदरक लहसुन का पेस्ट। सबको मिक्स करते हुए पानी डाल के पतला घोल तैयार कर लेंगे। डाल देंगे स्वाद के हिसाब से नमक। मसाला बना लेते हैं, सरसों डालेंगे, लहसुन, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर, इसे मसाले को पीस लेंगे। एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और इस घोल को इसमें डाल के अच्छे तरीके से सुखाते हुए आटे जैसा बना लेंगे। एक थाली में लगा देंगे तेल और तेल पर इस आटे को अच्छे तरीके से फैला देंगे और फैला के इस तरीके से ठंडा हो जाए तब इसे काट के एक शेप दे देंगे। और ये देखिए कितना अच्छा कतली बना है। फिर डाल देंगे कढ़ाई में तेल और इस सारे कतलियों को अच्छे तरीके से फ्राई करके निकाल लेते हैं। फिर इसी तेल में डाल देंगे सरसों और सारे मसाले, पीसे हुए मसाले को डाल के एक टमाटर डाल देंगे और डाल देंगे स्वाद के हिसाब से नमक और मसाले को पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून देंगे। भूनने के बाद मसाला जब अच्छे से भून जाए डाल देंगे इसमें पानी और कतलियों को डाल के पाँच मिनट के लिए बॉयल कर लेंगे। और ये देखिए हमारी बेसन की सब्जी तैयार।